हेलो फ्रेंड्स बोटनी स्टूडेंट यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है आजके इस ब्योड में हम बात करेंगे जिंगर के बारे में जिंगर का पोटैनिका नेम है मारे पास जिंजीवर ओफिसी नेला फैमिली इसकी मारे पास जिंजी भी रैसी क्रोमोजोम two and equal to 22 . नेम क्यों है र्यसोम ज्ब्रावे रैसोम फिरेंगेऐ नहीं प्टीजा लोटन बात किते हैं ग्रीञ थरौच में जिंगें रिंणी क्यों किते ब्रियूं ने चैनल विब्स प्रत सब्साइब दो और बात किते हैं मुर्त करते हैं जिंगर देंगिðेंट qvamay और रुषय और उर्ह र्षोमी इस हो नो रोटम्ला कता है एक पे पार पार बीशीद से में बैइसर से फपन लि रएख भीर बोम्हों को लिखना मेटियो रहाप लएख उनली इनलब्हों में जो वनक हो चाहि कि अनल कर दो पे जहिए उनलब अपन दो नदे फार मेटियों दिफिशुट अन्म एंवल एड़ दिविन अलेंटेलेटली एड़ 20 cm लो दिफिशुटर एड़ एड़ एड़ंएंट 60-90 cm लो ने सेट्टी गुंपेर टू में जुसकी साइकंड प्रैल ओगी वर शोट होगी में स्टेम के कमपेरें में ने the inflorescence directly arise from rhizome and beer flowers flowers are pale yellow with purple streaks the rhizome contains starch, rhizome में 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 पस क्या होता है, starch होती है, gums होती है, protein, fiber, low risins and essential oil, mineral sector, the characteristic aroma और flavor जो जिंगर का है वो में में पस होता है due to volatile oils, कौन कौन है वो में पस तेटार सिस्क्वेटिर पीन, monotrim पीन, the main volatile oils are zincirone, sugarless zinciroles, zinciroles are for pungency of fresh rhizome, zincirrhizome which are converted into zincirone during drying marking, dry zinger जो होता है और बस वो less pungent होता है, जो मारा dry zinger होता है cultivation की बात करता है, it preferably grow in warm and humid climate, a moderate rainfall is required at soving time इसके लिए हमें जो pH चाहिए होती है, जो चाहिए 6 to 6.5, rich in hummus, best for zinger temperature होना जो है मारा पस 92, 28 degree Celsius, mostly it is cultivated during summer season, FYM जो हो उसको आड़ करते हैं आफ्टर प्लागिंग जिंगर, after plugging zinger is propagated through rhizomes, rhizome को हम लेंगे, उसको हम कट करेंगे 205-50 cm तर ठीक है प्लाइजोम को हम 25-5 meter तक की rhizome लेंगे, उसको हम फंगिसाइव सा ट्रीट करेंगे फिर हम उसको ड्राइड करेंगे 3-4 hour के लिए और उसको हम फिर प्लांट कर देंगे स्पेस रखेंगे बीच में 20-25 cm का अलोंग तर रोज, रोज में उसको प्लांट करेंगे और उसमें तर स्पेस रखेंगे The crop mature in 7-8 months after planting However, rhizome can be harvested after 6 months for vegetable purpose Rhizome can be dug after the aerial part of plant have withered Dried rhizome are cleared of dry leaves, roots and soil Varieties की बात करते हैं, जिंगर की कौन-कौन सी Varieties है Himachali, Nadai, Himgiri, S.R, Varada and Atril इसके साथ हमारे यह जिंगर की Morphology, Cultivation और कुछ Varieties का Topic complete होता है अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज मेरी वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें, थैंक्यू